Hello and welcome back to my channel. बात करेंगे इस वीडियो में KDDL लिमिटेड के बारे में। करंट प्राइस का ग्यारह सौ अस्सी रुपये चल रहा है और आज एक बढ़िया सा ब्रेकआउट भी हमें फाइनली देखने को मिलेगा, मतलब कंफर्मेशन हो चुकी है कि कम्प्लीटली ब्रेकआउट KDDL में आ चुका है। क्या देखेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे। इस बार के क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी अच्छे शानदार रहे। फंडामेंटल देखेंगे कंपनी के किस प्रकार के हैं और सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निकल देखेंगे कि टेक्निकल पे किस प्रकार का पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। तो स्टार्ट करेंगे कंपनी के फंडामेंटल से। तो मार्केट कैप देखा जाए तो 1506 करोड़ का बहुत ज़्यादा का देखने को नहीं मिलता है। स्टॉक भी 32 का चल रहा है, इंडस्ट्री पी के कंपैरेटिवली इक्वली है। प्लेजिंग परसेंटेज प्रमोटर्स ने किसी प्रकार की गिरी रखी है, 50% के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग भी देखने को मिलती है। डेप्ट इस पे देख डेप्ट इस पे देखने को मिलता है लगभग दो सौ चौदह करोड़ का, फ्री कैश फ्लो भी 16 करोड़ का है और डेप्ट इक्विटी लगभग पॉइंट फाइव का आसपास देखने को मिलता है, मतलब डेप्ट इक्विटी ठीक है। और अगर इस बार के क्वार्टरली रिजल्ट देखे जाए तो काफ़ी शानदार देखने को मिले हैं। 313 करोड़ की सेल्स इस बार अच्छी खासी देखने को मिली है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट काफ़ी शानदार निकल के आया है, 56 के आसपास का निकल के आया है, विच इज़ हायर, अभी तक का सबसे बढ़िया क्वार्टर अभी तक गया है ये। नेट प्रॉफिट देखा जाए तो 31 करोड़ का हो गया इस बार, जो कि एक्सपेक्टेशन के बिल्कुल आसपास ही देखने को लगा है कि एक्सपेक्टेशन भी इसी प्रकार की थी, तो एक्सपेक्टेशन मेट होते हुए दिखे हैं। अदर इनकम की बात की जाए तो सिर्फ 4 करोड़ की देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो ये थे इसके क्वार्टरली रिजल्ट। और अगर इनके बैलेंस शीट देखी जाए तो बैलेंस शीट में देखा जाएगा तो रिजर्व काफ़ी बढ़िया है, 434 करोड़ के हो चुके हैं। डेट इसके डेट इसके भी काफ़ी कम हो रहा है और और रिसेंटली रिड्यूस कर रहे हैं। पिछले 3-4 सालों में इन्होंने अपने डेट को रिड्यूस भी किया है। और अगर इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो एफआईआई अब काफ़ी रिड्यूस कर चुके हैं अपने स्टेक को। प्रमोटर्स ने सबसे अच्छी बात यह है कि प्रमोटर्स लगातार 2 सालों में अच्छी खासी लगभग 4% के आसपास का स्टेक बढ़ा चुके हैं और रिसेंट क्वार्टर में भी प्रमोटर्स ने लगातार 3 क्वार्टर से एक्चुअली में प्रमोटर्स अपना स्टेक को बढ़ा रहे हैं। डीआई की देखा जाए तो डीआई का भी स्टेक इसमें रिड्यूस हो रहा है और एफआईआई का भी स्टेक रिड्यूस हो रहा है। पब्लिक के पास लगभग 35% का स्टेक हमें देखने को मिलता है। प्रमोटर्स अपनी कंपनी को लेकर काफ़ी अच्छे खासे बुलिश हैं और इसी का रिफ्लेक्शन आपको किसमें देखने को मिलेगा, चार्ट में देखने को मिलेगा। क्या बढ़िया सा चार्ट है। और आप लोग मुझे बताइए कि चार्ट में किस प्रकार का ये पैटर्न पूरा ये बनता हुआ हमें दिख रहा है, कौन सा पैटर्न है ये आप लोग दिखाएंगे। मैं आपको थोड़ा सा ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये जो पूरा पैटर्न यहाँ से लेकर के जो ये पूरा बना है वो आप बताना कि कौन सा पैटर्न है कमेंट बॉक्स में। फिलहाल इस टाइट कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिला, एक अप ट्रेंड में ज़बरदस्त कंसोलिडेशन था, बिल्कुल एक रेंज कंसोलिडेशन था, लगभग नौ सौ तेईस से लेकर के लगभग 100 पॉइंट के आसपास की इसकी कंसोलिडेशन की रेंज थी और सॉलिड कंसोलिडेशन हुआ और फाइनली कंसोलिडेशन को ब्रेक करते हुए अब फाइनली ब्रेकआउट भी हमें मिल चुका है। तो ये एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। अब यहाँ से क्या टारगेट एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं हम, क्या इसका स्टॉप लॉस रहने वाला है? तो स्टॉप लॉस इसका रहने वाला है, स्टॉप लॉस को थोड़ा सा और इसको अगर डीप करेंगे तो स्टॉप लॉस लगभग लगभग हमारा निकल के आएगा 1070 के नीचे निकल के आएगा, यानी कहीं 1060 या 1065 के आसपास का स्टॉप लॉस निकल के आएगा। और टारगेट क्या रहने वाले हैं, टारगेट इसके रहने वाले हैं लगभग हम फोर फोर्टीन हंड्रेड के आसपास के इसके टारगेट को लेकर के चल सकते हैं। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट के आसपास का शॉर्ट टर्म में हमें टारगेट मैट होते हुए मिल सकते हैं। एक्यूमुलेशन जोन क्या है? एक्यूमुलेशन जोन अभी भी लगभग ग्यारह सौ पचास रुपये के आसपास अगर आता हुआ दिखे तो डेफिनेटली एक गुड साइन ऑफ एक्यूमुलेशन है। तो चलिए ये थे KDDL के टेक्निकल और फंडामेंटल रिजल्ट एनालिसिस। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही ये जरूर बताइए कि ये किस कौन सा पैटर्न बना रहा है, जो जिस जो भी सही जवाब देगा उसके मैं कमेंट को हार्ट दे दूंगा। धन्यवाद।